हेलो दोस्तों मैं हूँ तरुष्का और मेरी चैनल आर्ट आफ गार्टिनिंग पर आप सभी का स्वागत है उमीद करती हूँ कि आप और आपके प्लांट्स हेल्दी होंगे अच्छे होंगे आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं वाटर में हम लोग प्लांट् किया जा सकते हैं सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि हम लोग प्लांट्स का वाटर प्रोपीशन क्यों करते हैं तो पहले के टाइम में आपने देखा होगा कि आम तौर पर सिर्फ मनी प्लांट को ही पानी में बॉटल में लोग लगा कर रखते थे लेकिन आज की समय में ऐसा प्लांट्स प्लांट्स को प्रूपगेट पाने में रखा जाता एंगा। इस अडिधी त्रैंडिक्ते इस स्टुपी दूसरा कारण प्लांट्स को प्रूपगेट करते है। बाल में टाइएल कीचा प्रोपगेशन है वह पानी में होती है अगर हम कोई कटिंग से दूसरा प्लांट करना चाहते हैं तो पहले हम लोग उसे पानी में रख देते हैं तो वह काफी जल्दी और असानी से प्रोपगेट कर जाएगा उसकी रूट जल्दी आएंगी और उसके बाद में हम लोग उसे मिट्टे में शिफ्ट कर सकते हैं तो कौन-कौन से प्लांट से जिने वाटर में प्रॉपगेट किया सकता है और कैसे किया सकता है उसी के बारे में आज की वीडियो में बात करने वाले हैं और उसके बाद उन्हें मिट्टे में कैसे शिफ्ट करना है वो भी मापको डिटेल मे बताने वाली हूँ और क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब हम लोग पानी में से मिट्टी में उसको ट्रांसफर करते हैं तो उसकी जो रूट्स होती है प्लांट की जो रूट्स होती है उसकी ग्रोथ पानी में अलग तरीके की होते हैं और मिट्टी में अलग तरीके से होते ह जो environment है काफी अलग होता है तो कई भाय हिह होता है कि चब हम लोग 20 मिट्टी में t राउब्स करते है तो टो फोद्ट ग्राब हो जाता है जिस तरीक गर्रोथ उसकी पानी में थी वैसी उसकी में मिट्टी में नहीं रहती है तो इसे हम लोग कैसे maintain कर सकते हैं और कैसे हम लोग successfully पानी से मिट्टी के अंदर प्लांट को shift कर सकते हैं कटिंग को shift कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ उसकी एक छोटी सी ट्रेक है जो की वीडियो के end में है तो वीडियो को आप लोग ध्यान से पूरा देखि तो आएए चलिए मेरे साथ मैं आपको दिखाती हूँ कि कौन-कौन से प्लांट्स मैंने वाटर में प्रॉपगेट किये हैं और उन्हें किस तरह से हम लोग बात में पॉर्ट्स में shift कर सकते हैं तो यह प्लांट्स हैं जो मैंने वाटर में प्रॉपगेट किये हैं और मैं आपको एक एक करके रिजर्ट दिखाना चाहूंगे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारी प्यारे मनी प्लांट की इसे पानी में लगाये हुए मुझे अब 10 तिन हुए है और आप देख सकते हैं कि इसकी जो रूट्स है काफी कहरे तक पानी में आ गई है और यह जितने भी पोथोस प्लांट रहते हैं उनमें क्या होता है कि जो इनकी में ब्रांच होती है उसमें ही एक ऐसा है चोटा सा रूट बर्ड होता है तो उसे अगर हम लोग पानी में डिप कर देंगे तो बहुत जल्दी यह जड़ पकड़ लेगा और काफी यह फैल जाएगा अब देखी यह स्नेक प्लांट है स्नेक प्लांट की बहुत सारी विराइटीज आती है इसकी रूट पहले बहुत ही चोटी थी दो दिन में ही यह पानी के अंदर काफी ग्रो कर गई है यह आप देख सकते हैं स्पाइडर प्लांट स्पाइडर प्लांट में एक ब्रांच के साथ में यह बेबी स्पाइडर प्लांट निकलते हैं उनकी रूट बहुत ही चोटी च जाएंगी और उसके बाद में इसे हम लोग पॉर्ट में शिफ्ट कर सकते हैं यह है सकुलेंट के लॉंग के प्लांट पानी में भी यह बॉटल में भी काफी अच्छा लग रहा है काफी अलग लुक दे रहा है इसकी रूर्स ने भी बहुत गना जाल बना लिया है पानी के अंदर और यह है लक्की बैम्बू प्लांट जिसको बोलते हैं इसकी रूर्स आप देख रहे हैं से वाटर बे प्रॉपिकेट करना बहुत इजी है बनी प्लांट की तरह है हम लोग सिंगोनियम को भी पानी में डाल सकते हैं इसमें भी जो प्रांचिस होते हैं उसमें चोटे-चोटे रूट बड रहते हैं तो यह पानी में काफी अच्छे से ग्रो कर जाते हैं मॉंस्टेरा एडन सौनी मॉंस्टेरा एडन सौनी आजकल काफी पॉपुलर होने वाला प्लांट है और यह देखिए इसमें भी मनी प्लांट की तरह से यहां पर एक बड रहता है और उस बड में से काफी तेजी से रूट्स निकल आती है और क्योंकि मैं इसे पानी में ही कर दिया था एक्स्ट्रा रूट्स मैंने कट करती थी और सिर्फ यह एक ही रूट रखी और यह भी बहुत जादा बढ़ती जा रहे है तो मैं इसे भी कट कर दूए क्योंकि नहीं तो यह पूरा इसपार्ट के अंदर रूट से भर जाएगा एक्स्ट्रा रूट्स को हम अगर आप इसे मिट्टी में ले जाना चाहते हैं तो अब इस स्टेज पर ले जा सकते हैं इसकी रूट्स काफी अच्छे से क्रों कर गए हैं इसके साथ मैंने जो पानी में प्रॉपगेट किया है वह यह पेडिलेंधर्स की एक वराइटी एक सक्यलेंट है और काफी हरा- पर और सुन्दर दिखता है आप देख सकते हैं यह भी पूरा जो इसकी सभी प्रांचिस है उसमें अच्छे से रूटिंग हो गई है सब में रूट्स आ गई है और चुकि मैं इसे भी पानी में ही रखने वाले हूँ अगर आप इसे जमीन में लगाना चाहते हैं तो इस टाइम पर लगा सकते हैं यह बिलकुल अच्छे से इसकी जो जड़े हैं वो जमीन को पकड़ लेंगे अब मैं आपको वो ट्रिक बताने वाली हूँ कि किस तरीके से वाटर प्रोपेगेटेड प्लांट को हम लोग मिट्टी में शिफ्ट करेंगे जो हमने वाटर में प्रोपेगेट किया है कोई भी प्लांट उसे हम लोग मिट्टी में शिफ्ट करने से दो या तीन दिन पहले इस तरीके के नौन ट्रांस्पेरेंट किसी बर्तन में कप में डाल देंगे पानी के अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ मिट्टी मिक्स की है और दो ये तीन दिन तक उस प्लांट को वही पर रखेंगे इसे रखने का रिजन यह है कि जो पानी के अंदर हम लोगों ने मोसली हम लोग बॉटल में रखते हैं तो उसे ट्रांस्पेरेंट बॉटल र नहीं करेंगे और यह हो सकता है कि हमारा प्रॉपगेशन सक्सेस्फुल नहीं रहे तो इसलिए हम पहले इसे जो नौन ट्रांस्पेरेंट सी बर्तन में डाल देंगे ताकि उतनी ब्राइट लाइट नहीं मिले और कुछ मिट्टी उसके अंदर दो या तीन चमश मिक्स कर द आई हो तो इसे लाइक जरूर कर दे और चैनल पर अगर आप नए है तो इसे सब्सक्राइब कर ले इसी तरह की और अच्छी इंफोर्मेशन वाली वीडियो के लिए